Hello everyone, welcome to agriculture and GK. इस वीडियो में मैं अभिनय दीक्षित आज आप सभी लोगों से Computer Literacy के कुछ most important multiple choice question discuss करने वाला हूं। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अगर आप fssai Exam की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप Agriculture GK प्लेटफॉर्म से कंप्लीट कोर्स बाई कर सकते हो या आप हमारे मॉक टेस्ट परचेज कर सकते हो। करंट टाइम पर टेस्ट सीरीज और कंप्लीट कोर्स पर डिस्काउंट चल रहा है। कूपन कोड यहाँ पर दिए हुए हैं, इनको आप यूज कर सकते हैं। और हमारी वेबसाइट agriculturegk dot in या Agriculture GK ऐप से इनको बाई कर सकते हैं। सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई हैं। अगर आपको केवल क्वेश्चन बैंक बाई करनी है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, वहाँ से इसको बाई कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है आपका, the speed of processor of a computer is measured in. इसका राइट उत्तर आपका हो जाएगा option first, gigahertz. Next question क्या है, the ability to read and write each piece of information in a storage device is approximately the same length of time of its location is. तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा रैंडम एक्सेस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, identify the incorrect pair from the following. यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं और इसमें जो इनकरेक्ट है एक्सटेंशन वो आपको फाइंड करना है। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा option second, dot T T F word text file. ये जो है गलत दिया हुआ है और सभी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a type of memory that hold the computer startup routine is. तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ROM, read only memory. Next क्या है, the term one gigabyte refers to. इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, 1024 मेगाबाइट। जो आपका एक जीबी होता है ये आपके एक हज़ार चौबीस एम बी के बराबर होता है।
बात कर लेते हैं डाटा मेजरमेंट चार्ट के बारे में। तो जो आपका एक बिट होता है ये आपका जीरो और वन के इक्वल होता है। जो आपकी बिट होती है ये जो है डाटा मेजरमेंट की लोवेस्ट यूनिट है, इसको आपको याद रखना है। और जो योटा बाइट है वाई बी, ये आपकी जो है लार्जेस्ट यूनिट है डाटा मेजरमेंट की, इनको आपको याद रखना है। One nibble is equal to four bits, one byte is equal to eight bits, one kilobyte is equal to one zero two four bytes, one megabyte is equal to one zero two four kilobyte, one gigabyte is equal to one zero two four megabyte. फिर आपका आता है terabyte is equal to one zero two four gigabyte. Next आपका है one petabyte is equal to one zero two four terabyte. Next आपका है one hexabyte is equal to one zero two four petabyte. Next आपका आता है one zettabyte is equal to one zero two four hexabyte. Last आपका है one yottabyte is equal to one zero two four zettabyte. तो ये जो है यूनिट्स हैं डाटा मेजरमेंट की। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is an example of proprietary system software? तो इसका जो उत्तर है आपका वो हो जाएगा option four Microsoft Windows. Next question क्या है? In M S Excel represent the address of the active cell. M S Excel में इनमें से क्या जो है रिप्रेजेंट करता है एक्टिव सेल के एड्रेस को, ये पूछा गया है इसमें। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा name box, option first is correct. Next question क्या है? What is the default view of M S PowerPoint presentation? Eight का उत्तर आपका ऑप्शन थर्ड हो जाएगा नॉर्मल। नेक्स्ट क्या है? RAM is placed on. Nine का उत्तर आपका ऑप्शन थर्ड हो जाएगा मदरबोर्ड। देखिए मदरबोर्ड का डायग्राम बना हुआ है और जो आपका रैम है ये मदरबोर्ड के अंदर है। तो आपकी जो रैम होती है ये मदरबोर्ड में होती है। Option three is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which one of the following computer components is faster in term of speed of access. 10 का उत्तर आपका ऑप्शन थर्ड हो जाएगा, रैम। नेक्स्ट क्या है, what kind of memory is both static and non volatile. 11 का उत्तर आपका ऑप्शन थर्ड हो जाएगा, रोम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number 12, dash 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 allow us to verify the author, date and time of signature and authenticate the message content. इसका उत्तर आपका हो जाएगा option first, digital signature. Next question क्या है, computer hardware consist of. Computer hardware जो आपका होता है, इसका उत्तर आपका हो जाएगा option second, monitor and CPU. Computer hardware आपका मॉनिटर एंड सीपीयू से मिलकर बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the motion path in MS PowerPoint. इसका उत्तर आपका हो जाएगा option first, an animation entrance effect. Next question क्या है, select the option that contains only computer input devices. 15 का उत्तर आपका ऑप्शन 4 हो जाएगा, जॉयस्टिक, कीबोर्ड, माउस, डिगिस्टर। डिगिस्टर। तो इसका जो उत्तर है आपका वो ऑप्शन 4 हो जाएगा। बात कर लेते हैं इनपुट और आउटपुट डिवाइस के बारे में। तो इनपुट डिवाइस के जो एग्जाम्पल हैं उनमें आपका कीबोर्ड, माउस, जॉयस्टिक, डिगिस्टर और आपका माइक्रोफोन आते हैं। आउटपुट डिवाइस में आपका जो है monitor, printer, plotter, speaker, projector आते हैं। अगर आप RPSC food safety officer exam की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स इनरोल कर सकते हो। हमारे कोर्स में आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट नोट्स की बुक्स दी जाएंगी जो कि प्रिंटेबल रहेंगी और आपको हम क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करेंगे। यूट्यूब क्लासेस और क्लास नोट्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके अलावा आपको एक क्वेश्चन बैंक मिलेगी और आपको Full Length Mock Test provide किए जाएंगे। और जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं अगर आपने उतना पढ़ लिया तो उसके बाहर से क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आएंगे। अगर आपको ये कोर्स बाई करना है तो आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं या आप हमारी वेबसाइट agriculturegk dot in से इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, an unsolicited email message sent to many recipient at once is.
इसका उत्तर आपका हो जाएगा option second spam. Next question क्या है? What do we call the unsolicited और अनडिजायर्ड ईमेल? ये दोनों सेम क्वेश्चन है, बस इनको घुमा के पूछा गया है, तो इसका उत्तर भी आपका स्पैम ही हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड करेक्ट। नेक्स्ट क्या है आपका? Which of the following is an email software? 18 का उत्तर आपका ऑप्शन 4 हो जाएगा, M S Outlook. Next question क्या है? What is the email attachment size limit in Gmail? 19 का उत्तर आपका ऑप्शन थर्ड हो जाएगा, 25 MB। Next question क्या है? The convenient place to store contact information for quick retrieval in an email is. इसका उत्तर आपका हो जाएगा option third address book. Next question क्या है? Which network protocol is use to send email? 21 का उत्तर आपका ऑप्शन 4 हो जाएगा, एस एम टी पी। बात कर लेते हैं इनके फुल फॉर्म के बारे में। तो जो आपका एस टी पी होता है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Spanning tree protocol. Next आपका आता है एस एस एच, इसका फुल फॉर्म होता है सिक्योर सेल। नेक्स्ट आपका आता है पी ओ पी थ्री, इसका फुल फॉर्म होता है post office protocol version 3। Next आपका आता है एस एम टी पी, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Simple mail transfer protocol. Next question क्या है? Google Docs is most similar to which application? इसका उत्तर आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Inserting a header at the top of a page will make it appear on. 23 का उत्तर आपका ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, एवरी पेज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? When did the first spam mail send? 24 का उत्तर आपका ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, 1978। गैरी थुरक नाम के एक व्यक्ति थे जिन्होंने जो है फर्स्ट स्पैम मेल सेंड किया था 1978 में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? By default email opens with which of the following folder? 25 का उत्तर आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, इनबॉक्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? To delete a file without moving it into bin we can use shortcut key. 26 का उत्तर आपका ऑप्शन थर्ड हो जाएगा, shift plus delete. Next question, the shortcut key to rename any file और icon present on the desktop. 27 का उत्तर आपका ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, एफ टू। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following is use to write web pages. इसका उत्तर आपका हो जाएगा H T M L, option third. Next क्या है? When Facebook introduce Facebook ads. तो जो आपका फेसबुक है इस पर एड्स आना कब स्टार्ट हुए थे? ये स्टार्ट हुए थे आपके नवंबर सिक्स टू थाउजेंड सेवन में। छः नवंबर 2007 से फेसबुक पर ऐड आना स्टार्ट हुए थे। लास्ट क्वेश्चन क्या है आपका? What is the default text font present in the Word. 30 का उत्तर आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, कैलिब्री। अगर आप West Bengal food safety officer की प्रिपरेशन कर रहे हो तो Agriculture GK प्लेटफॉर्म पे आपको इसका कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। हमारे कोर्स में आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट नोट्स मिलेगा, प्रिंटेबल रहेगा, आपको ई बुक्स मिलेंगी और आपको 4 क्वेश्चन बैंक दी जाएंगी, Full Length Mock Test मिलेंगे और जो हम क्लासेस प्रोवाइड करते हैं अपने यूट्यूब पे इनकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड की जाएंगी और आपकी पर्सनल गाइडेंस भी आपको दिया जाएगा और आपको क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा सिलेबस के अकॉर्डिंग। मतलब जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं अगर आपने उतना पढ़ लिया तो उसके बाहर से एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएंगे। अगर आपको ये कोर्स इनरोल करना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Agriculture GK ऐप की लिंक दी हुई है और हमारे वेबसाइट की लिंक दी हुई है, वहाँ से आप इन कोर्सेज़ को इनरोल कर सकते हैं। Thank you so much. God bless you all.